Friends, welcome to Mission Kvs. शुरू करेंगे सोलर सिस्टम की वन लाइनर वीडियो के साथ। अब वन लाइनर वीडियो है, इसमें इसका मतलब हम वो डिस्कस करेंगे जो बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। एक लाइन में एक बात करेंगे एक फैक्ट के साथ, और बहुत ही एकदम सटीक टारगेटेड हमारी जो है स्टडी है यहाँ पर। बिहार का सेवन्थ फेज टीचिंग एग्जाम आपके लिए टारगेटेड है यहाँ पर, और ये साइंस का पार्ट है। अभी साइंस का पार्ट है, और अगर मैं ज्योग्राफी बोलूँ तो ये भी गलत नहीं है, बट आपके साइंस में दिया गया है ये, और साइंस में एट्थ क्लास में ये चैप्टर है बाकायदा, और इसको आपको पढ़ना होगा और इम्पॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। एक चीज़ और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ। मैं बहुत देख रहा हूँ लोगों को कि वो बड़ी लेवल तक पढ़ाई कर रहे हैं और डीप पढ़ाई कर रहे हैं। तो आप अच्छी बात है लेवल पढ़ाई कर रहे हो, डीप पढ़ाई कर रहे हो, बट मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि इतना दिन नहीं है आपके पास कि आप इतना डीप स्टडी करें, और दूसरी बात वो पूछने वाला भी नहीं है इतना डीप, ठीक है। तो आपको बेसिक लेके चलना है, बेसिक स्ट्रॉन्ग करना है। सिलेबस में जब साफ साफ मेंशन किया गया है कि आपको क्लास इससे इतना पढ़ना है, इसके लिए इससे इतना पढ़ना है, इसके लिए सारा बाइफरकेट करके मेंशन किया है, तो क्या ज़रूरत है आपको बड़े लेवल तक जाना, डीप जाना, न्यूमेरिकल्स तक जाना। बहुत से लोगों को देख रहा हूँ मैं। और हाँ, अगर आपको बेसिक नहीं आता तो आप कितना भी हाई डिफिकल्ट डीप पढ़ लें, एक दो नंबर के क्वेश्चन अगर फंस भी जाते हैं तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। बेसिक अगर आपका स्ट्रॉन्ग है तो आप कर जाएंगे, और आपका बेसिक स्ट्रॉन्ग है कि नहीं है ये आप चेक कर सकते हैं इस वीडियो को देख के। सोलर सिस्टम अगर आपने पढ़ लिया है तो वेल एंड गुड है। देखते हैं, आप देख लेना खुद अपने आप को सेल्फ असिस्ट करके कि कितना ज़्यादा आप मार्क्स इसमें गेन कर पा रहे हो। बेसिक है, कोई भी इसमें बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट बड़ी बड़ी चीज़ें डिस्कस नहीं करेंगे हम थ्योरी वगैरह, बिल्कुल बेसिक डिस्कस करेंगे सोलर सिस्टम के बारे में। शुरू करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है सोलर सिस्टम का, कि किन ग्रहों को बिना दूरदर्शी के माध्यम से देखा जा सकता है। ये क्वेश्चन सीधे किताब के क्वेश्चन है, सीधे क्वेश्चन आपके दिए गए हैं, इसमें कोई फेरबदल नहीं है। आपको देखते हैं आता है कि नहीं आता, नहीं आता तो आप लोगों के लिए अभी भी टाइम है, आप कर सकते हैं अपना बेसिक स्ट्रॉन्ग। तो इसमें है हमारा शुक्र, मंगल, बृहस्पति, शनि, बुध, यानी कि पांच हमारे ग्रह ऐसे आते हैं जो कि बिना किसी बिना किसी टेलीस्कोप के माध्यम से आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इन पांचों ग्रहों को आप देख सकते हैं बिना किसी टेलीस्कोप के माध्यम से। अगला क्वेश्चन हमारा बनता है कि ग्रह जो है सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं, ऐसी एक हेलिसो हेलिसोसेंट्रिक है, हेलियोसेंट्रिक सिस्टम जो है, एक हेलियोसेंट्रिक सिस्टम ये कहें थ्योरी जो थी, ये किसने दी थी कि जो प्लेनेट है, जो प्लेनेट है वो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, ठीक है। तो ये किसने दी थी कि सूर्य सेंटर में है, बाकी चारों ओर प्लेनेट चक्कर लगाते हैं, और इस थ्योरी को ही हेलियोसेंट्रिक सिस्टम थ्योरी कहते हैं। तो किसने दी थी ये थ्योरी, ये आपका क्वेश्चन बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये दी थी निकोलस कॉपरनिकस में 1953 में। अच्छा, 1953 यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट है। क्यों इंपॉर्टेंट डेट है? क्योंकि जब निकोलस कॉपरनिकस ने ये अपनी अवधारणा दी थी, एक हाइपोथेसिस दी थी कि ऐसा है, हालांकि प्रमाणित नहीं था, तो लोगों ने मजाक उड़ाया था इनका।
तो 1953 में इनकी मृत्यु हो गई और 1953 में ही जब इनके पेपर्स पब्लिश हुए, इनकी थ्योरीज पब्लिश हुई, तब जाके ये फेमस हुए थे, यानी कि मृत्यु के बाद फेमस हुए थे। तो अगर जो क्वेश्चन बनता है कि ऐसे कौन से हमारे वैज्ञानिक थे हमारे इस इस श्रेणी में जिनका पेपर पब्लिश हुआ जो कि फेमस हुए थे उनके मरने के बाद, या उनके जिस वर्ष उनकी डेथ हुई थी उसी वर्ष उनके पेपर रिलीज हुए और तभी वो फेमस हुए थे। 1953 में ही पेपर रिलीज हुए और 1953 में ही इनकी मृत्यु भी हुई थी। तो निकोलस कॉपरनिकस जो है हमारे, उन्होंने ही जो है हेलियोसेंट्रिक सिस्टम भी दिया था। तो ध्यान रखना, हेलियोसेंट्रिक सिस्टम पूछेगा तो भी निकोलस है हमारे, निकोलस निकोलस कॉपरनिकस। अगर पूछेगा कि इनका पेपर पब्लिश कब हुआ था, 1953। तो कितने सारे चीज़ें एक क्वेश्चन से बन जाती है। हमें बस अपना दिमाग खोल के रखना है, सारी चीज़ हम अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि गैलीलियो ने अपना दूरबीन कब विकसित किया था। अब गैलीलियो एक बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। सोलर सिस्टम अगर कोई पढ़ रहा है तो गैलीलियो के बारे में पढ़ना ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है कि इन्होंने टेलीस्कोप विकसित किया था, अपना खुद का बनाया टेलीस्कोप। अगर देखोगे आप समझोगे तो बहुत से लोग बोलते हैं कि सबसे पहला टेलीस्कोप गैलीलियो ने बनाया, गलत है। पहला खुद का टेलीस्कोप इन्होंने बनाया था, वो एक विकसित टेलीस्कोप था, यानी कि टेलीस्कोप का इजाद जो है पहले हो चुका था, बट गैलीलियो ने डेवलप किया था उसको, यानी कि और मॉडिफाई करके और बेहतरीन बनाया था। और उन्होंने क्या किया था, जब टेलीस्कोप बना लिया था गैलीलियो ने, तो वो पृथ्वी से जब देख रहे थे अंतरिक्ष में तो उनको ग्रह दिखे थे। और वो कौन सा ग्रह दिखा था ये भी बात करेंगे। ये ग्रह था हमारा बृहस्पति। तो बृहस्पति ग्रह और बृहस्पति ग्रह के जो तिरपन मून है, 53 मून्स है, उनमें से दो मून का भी अध्ययन उन्होंने अपने टेलीस्कोप से किया था। किसने किया था? गैलीलियो ने, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बनता है, तो कब विकसित किया था? 1609 में, यानी कि 1609 में विकसित किया टेलीस्कोप। अगर क्वेश्चन पूछे टेलीस्कोप से किस ग्रह का अध्ययन किया था, तो बृहस्पति यानी जुपिटर ग्रह का अध्ययन किया था और उसके दो मून का भी अध्ययन साथ में इन्होंने किया था। ये ध्यान रखना, क्योंकि जुपिटर के 53 मून्स हैं, उसमें से दो का किया था खाली, और जुपिटर का भी किया था। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कॉपरनिकस की हेलियोसेंट्रिक थ्योरी जो है किसने प्रमाणित की थी? अब ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अब कॉपरनिकस ने, निकोलस कॉपरनिकस ने अपनी थ्योरी दे दी थी, बट वो अवधारणा थी, बहुत गौर से समझना, वो अवधारणा थी, वो थ्योरी नहीं बनी थी तब तक, वो वो जस्ट जस्ट हाइपोथेसिस थी, यानी कि एक जस्ट परिकल्पना थी उनकी कि ऐसा हो सकता है, बट वो थ्योरी यानी कि वो प्रमाणित कब हुआ, वो एक सटीक एक उसका वैल्यू प्रूफ कब मिला और किसने दिया था वो, हु प्रूव्ड? तो ये हमारे कोई और नहीं गैलीलियो ही थे। इन्होंने जब अपना टेलीस्कोप 1960 में बना लिया था, सिक्सटीन जीरो सिक्सटी जीरो नाइन में बना लिया था, यानी कि 1609 में जब इन्होंने अपना खुद का टेलीस्कोप बना लिया था, तो उसी के माध्यम से इन्होंने ये बात प्रमाणित कर दी थी कि कॉपरनिकस ने जो बात बोली थी हेलियोसेंट्रिक थ्योरी की, वो सच है और एक्चुअल में जो सन है वो अपनी जगह ही है, जब तक की बात कर रहे हैं हम, हालांकि अब ये भी पता चल गया कि सन भी जो है रिवॉल्व करता है, ठीक है। तो सन एक जगह पे सेंटर में है और उसके चारों ओर जो है प्लैनेट जो है रिवॉल्व करते हैं, ठीक है, परिक्रमा करते हैं। ये बात प्रूव कर दी गैलीलियो ने। तो प्रूव किसने किया? गैलीलियो ने। थ्योरी किसने दी? कॉपरनिकस ने। दोनों अलग अलग है। पृथ्वी की घूर्णन दिशा क्या है? अब ये क्वेश्चन बड़ा बेसिक है, अगर आपको नहीं पता तो आपको चल रहा होगा पता कि आपका बेसिक कितना स्ट्रांग है, कितना वीक है, कि पृथ्वी की जो रोटेशन है वो किस डायरेक्शन में है। तो बहुत सिंपल है हमारा, क्या है, पश्चिम से पूरब, यानी कि पश्चिम से पूरब की वेस्ट से ईस्ट है हमारा। तो पूरब से पश्चिम नहीं है, उल्टा मत याद रखना, पश्चिम से पूरब है। सूरज उगता पूरब से है, ढलता पश्चिम में है, रीजन ही यही है। जब पृथ्वी घूमी पश्चिम से पूरब रही है तो इसीलिए सन तो अपनी जगह पे स्थित है, बट पृथ्वी घूम रही है, पृथ्वी रोटेट हो रही है, और वो हो किसमें रही है? क्लॉकवाइज में हो रही है। तो इसीलिए हमें लगता है कि सूरज जो है पूरब से उग रहा है, बल्कि सूरज कहीं नहीं जाता, सूरज वहीं खड़ा है, ठीक है। जो वस्तु रात के समय चमकती है उसे क्या कहते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रात के समय चमकने वाली वस्तु को क्या कहते हैं? बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है और उसका आंसर बड़ा कॉमन है, उसको कहते हैं हम सेलेस्टियल बॉडीज। अब सेलेस्टियल बॉडीज क्या होती है, खगोलीय पिंड क्या होता है, समझो उसको। आसमान में रात में चमकने वाली सभी वस्तुएं, सभी वस्तुएं अंतरिक्ष में बेसिकली सभी वस्तुएं खगोलीय पिंड हैं। खगोलीय पिंड भी दो प्रकार के हैं, एक वो जो खुद के ही एनर्जी से चमकते हैं, एक वो जो दूसरे की एनर्जी से चमकते हैं। अब आपको समझ में आ गया होगा कि दोनों ही सेलेस्टियल बॉडीज हैं। एक सेलेस्टियल बॉडी कौन सी है, इसको मैं आपको बेटर समझाता हूँ। देखो, एक सेलेस्टियल बॉडी वो है जो खुद की एनर्जी से चमक रहा है, एक सेलेस्टियल बॉडी वो है जो इसकी एनर्जी से चमक रहा है, यानी कि इसका खुद का प्रकाश नहीं है। तो ये हमारा स्टार कहलाता है और ये हमारा प्लेनेट कहलाता है। तो प्लेनेट हो या स्टार हो, सभी हमारी सेलेस्टियल बॉडी ही होती हैं, ठीक है। आगे समझते हैं, जिस रात चंद्रमा बिल्कुल गोल दिखाई देता है उस रात को क्या कहते हैं? तो अब परफेक्टली राउंड शेप में जब चंद्रमा दिखाई देता है तो उसको सब जानते हैं, बहुत कॉमन बेसिक क्वेश्चन है, उसको हम गैलीलियो नहीं कहते, जब पूरा पूरा दिखाई देता है उसको फुल मून कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? फुल मून कहते हैं। वो किसकी रात होती है? पूर्णिमा की रात होती है ना। पूर्णिमा यानी कि पूरा चंद्रमा दिखता है। तो फुल मून जो होता है, जब फुल मून होता है, पूर्णिमा की रात होती है, उसी समय जो है हमारा चंद्रमा बिल्कुल गोल दिखाई देता है। तो ये गैलीलियो नहीं है यहाँ पर, ठीक है, ध्यान रखना, थोड़ा मिस्टेक है यहाँ पर। अगली क्वेश्चन की बात करें कि जिस रात चंद्रमा बिल्कुल दिखाई नहीं देता वह कौन सी रात है, यानी कि इसका अपोजिट है, बिल्कुल गोल दिखाई दे रहा है तो पूर्णिमा है, ठीक है, फुल मून है, बट अब फुल मून नहीं है, यानी कि बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा, तो यानी कि क्या हुआ, ये अमावस्या की रात हुई। क्या हुई? न्यू मून की रात हुई, यानी कि अमावस्या की रात।
अगला क्या है, पूरे माह दिखाई देने वाले चंद्रमा के चमकीले भाग की विभिन्न आकृतियों को क्या कहते हैं? यानी कि मून के जो विजिबल पार्ट्स होते हैं, जो शाइन करते हैं through out of the month, उसको क्या कहते हैं? और सिंपल सी चीज़ है, उसको चंद्रमा की कलाएं या फेजेस ऑफ मून कहते हैं। क्वेश्चन अगर बने कि पूरे माह दिखाई देने वाले चंद्रमा की चमकीले भाग की विभिन्न आकृतियों को क्या कहते हैं, अमावस्या कहते हैं, पूर्णिमा कहते हैं, या चंद्रमा की कलाएं कहते हैं। तो ध्यान रखना पूर्णिमा अमावस्या नहीं है, कलाएं हैं, पूरे मंथ की बात कर रहा है वो, क्योंकि पंद्रह महीने, पंद्रह महीने क्या होता है आपका शुक्ल पक्ष, पंद्रह महीने कृष्ण पक्ष, तो पंद्रह महीने सॉरी पंद्रह दिन होता है, तो पंद्रह दिन कृष्ण पक्ष है, पंद्रह दिन आपका शुक्ल पक्ष है, तो ये पंद्रह पंद्रह मिला के तीस दिन हो रहा है, ठीक है। अब इसको पंद्रह में भी देखेंगे बहुत गौर से तो पंद्रह दिन भी नहीं होते एक्चुअल में ये, तो ये करीब अट्ठाईस दिन में ही चल जाता है अपना। तो आप इसको समझेंगे, इसको देखेंगे तो जानेंगे कि आप जो पंद्रह पंद्रह का साइकिल चल रहा है तो महीने में आपको देखेंगे फुल मून भी है कहीं, महीने में उसके बाद अगला कहीं आपको न्यू मून भी है। तो एक साथ कभी देखने को बहुत रेयरली मिलता है, रेयरली मिलता है तो उसको भी अलग कहते हैं, बट उतना आपको डीप नहीं पढ़ना, आपको बेसिक समझना है, बिल्कुल बेसिक समझना है, ठीक है। अब बेसिक में अगली चीज़ क्या कहती है हमारी सोलर सिस्टम में, ये है कि चंद्रमा पर कदम रखने वाले विश्व के दूसरे व्यक्ति कौन थे। पहले व्यक्ति हर कोई जानता है, पहले व्यक्ति हमारा 21 जुलाई 1969, 21 जुलाई 1969 नील आर्मस्ट्रॉन्ग सब जानते हैं। बट चंद्रमा पे दूसरे व्यक्ति कौन है, ये बुक में दिया है, कौन है दूसरे व्यक्ति, ये आपको पता होना चाहिए। दूसरे व्यक्ति हमारे थे एडविन एल्ड्रिन। एडविन एल्ड्रिन हमारे दूसरे व्यक्ति थे जिन्होंने चंद्रमा पे, चांद पे स्टेप रखा था नील आर्मस्ट्रॉन्ग के बाद। सूर्य हमसे लगभग कितना किलोमीटर दूर है, ये बहुत छोटी सी चीज़ है, सूर्य हमसे कितना किलोमीटर दूर है, तो बिल्कुल सिंपल सी चीज़ है, पंद्रह करोड़ किलोमीटर दूर है, पंद्रह करोड़ किलोमीटर दूर है। तो ये ध्यान रखना, पंद्रह किलोमीटर दूर क्या है हमसे, सूर्य है, ठीक है। चंद्रमा कितना है, चंद्रमा का अगर पूछ ले गलती से भी तो चंद्रमा का वैसे पूछेगा नहीं, अगर पूछ ले मान लो कभी गलती से भी तो तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ किलोमीटर दूर है। किसका, चंद्रमा पृथ्वी से। अच्छा, अगली बात करें कि पृथ्वी से दूसरा सबसे नज़दीक तारा कौन सा है। अब आपको मैंने एक चीज़ समझाई थी, सेलेस्टियल बॉडी दो तरीके की होती हैं, एक जो खुद के प्रकाश से चमकती हैं, एक वो जो दूसरे के प्रकाश से चमकती हैं। जो खुद से चमक रही हैं वो स्टार है, और जो दूसरे के प्रकाश से चमक रही है वो प्लेनेट है। तो यहाँ पर तारे की बात कर रहा है, तारे यानी कि वो सेलेस्टियल बॉडी जो खुद का प्रकाश है। तो पहला प्रकाश यानी कि ऐसी पहले ऐसा पहला कौन सा तारा है, कौन सा स्टार है जिसका खुद का प्रकाश है और वो सबसे नज़दीक है, क्योंकि दूसरा पूछा है यहाँ पर, गौर से देखना, सेकंड पूछा है, तो पहला कौन सा है? अगर पहला पूछेगा तो बिल्कुल बेसिक है, बिल्कुल बेसिक, पहला स्टार हमारा सन है, ध्यान रखना, पहला स्टार हमारा सन है। दूसरा पूछेगा तो दूसरा हमारा है प्रॉक्सिमा सेंचुरी या फिर अल्फा सेंचुरी, दोनों नाम चलते हैं इसके, प्रॉक्सिमा सेंचुरी या फिर अल्फा सेंचुरी। ये भी हमारा, ये भी हमारा चालीस हजार खरब मतलब गिनती नहीं कर सकते आप, बेसिकली गिनती नहीं कर सकते कितना दूर है ये भी, कहने को बहुत नज़दीक है कहने को, बट फिर भी कितना दूर है, यानी कि बहुत दूर है ये, बहुत दूर है ये। तो प्रॉक्सिमा सेंचुरी या फिर अल्फा सेंचुरी जो है सेकंड जो है second closest star to the earth है, ये बात ध्यान रखना। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखना, अंतरिक्ष में जब बात करते हैं हम तो अंतरिक्ष में हम किलोमीटर मीटर में नहीं नापते हैं, छोटी दूरी के लिए नाप सकते हैं पर लंबी दूरी के लिए नहीं। उसके लिए भी क्वेश्चन बनता है आपका कि जब स्पेस में जब डिस्टेंस नापते हैं तो किस प्रमाण का या किस मात्रक का प्रयोग करते हैं, तो ये भी ध्यान रखना आप। अब अगला क्वेश्चन समझते हैं कि तारे के समूह क्या कहते हैं। तारे के समूह, अब तारा है, तारे के समूह क्या कहते हैं, हैं? अब तारे के समूह से आकृति बन रही है वो अलग बात है, तारे के समूह से आकृति बन रही है वो अलग बात है, बट उसके समूह को क्या कहते हैं, उसके एक ग्रुप को क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं हम नक्षत्र मंडल यानी कि कॉन्स्टेलेशन। ठीक है, तारे किस दिशा में गति करते हैं, अब ये भी क्वेश्चन बनता है, तारे किस दिशा में गति करते हैं। बेसिकली गति करते नजर आते हैं, करते वो भी नहीं कि पृथ्वी रोटेट हो रही है, वो तारे अपनी जगह है। सूरज जब अपनी जगह से नहीं हिल रहा तो सूरज भी एक तारा है, तो बाकी के तारे कैसे हिल सकते हैं, बिल्कुल नहीं हिल रहे वो। ये केवल पृथ्वी है जो अपनी जगह रोटेट कर रही है और रेवोल्यूट हो रही है, किधर, सन की तरफ। ठीक है, ध्यान रखना। In which direction do the star appears to move, ये आप, ये आपका क्या होगा, ये आपका पश्चिम से पूरब है, तो यहाँ पर ध्यान रखना ये पश्चिम से पूरब है, इसमें काफ़ी मिस्टेक हो जाती है टाइप करते वक्त भी। ठीक है, तो पश्चिम से पूरब है ये। ठीक है, अब अंतरिक्ष विज्ञान में लंबी दूरी को मापने हेतु कौन सा मात्रक प्रयोग किया जाता है, ध्यान रखना कौन सा मात्रक प्रयोग किया जाता है अभी हम डिस्कस कर रहे हैं, तो इसके लिए प्रयोग किया जाता है प्रकाश वर्ष, लाइट ईयर्स। अब लाइट ईयर्स क्या है, लाइट ईयर्स का मतलब है एक प्रकाश वर्ष का मतलब होता है कि जब एक साल में, यानी कि जब रोशनी में फेंक रहा हूँ वो रोशनी जब तक जा रही है, यानी एक साल तक वो रोशनी जहां तक जा पाती है उसको कहते हैं वन लाइट ईयर्स। समझ रहे हो, वन लाइट ईयर्स किसको कहते हैं कि एक रोशनी एक साल में जितना दूर ट्रेवल कर पाती है उसको हम कहते हैं वन लाइट ईयर। यानी कि एक साल में मान लो रोशनी मैंने यहाँ से टॉर्च जलाया, ऐसे होगा तो नहीं ऐसा, और ये टॉर्च की रोशनी एक सा, एक साल में यहाँ तक पहुँच पाई, इसको कहते हैं वन लाइट ईयर। और वन लाइट ईयर की जो चाल है ना वो आप सुन के हैरान हो जाएंगे, उसकी चाल है तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड। बिल्कुल सही, तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड है लाइट ईयर्स की स्पीड। ये ध्यान।